ये लड़की अपने पड़ोसी की मदद से अपने घर में एक काउच लेकर आती है। वे बहुत भारी होता है तो वे इसलिए उस पड़ोसी की मदद लेती है। वो उस काउच को लॉबी में रख देते हैं। पड़ोसी उस लड़की से कहता है कि क्या आपको कोई और मदद चाहिए? इस पर लड़की मना कर देती है और उसका शुक्रिया करती है। उसके बाद वो पड़ोसी वहाँ से चला जाता है। उसके बाद रात हो जाती है और वे लड़की अपने रूम में सोने चली जाती है। उसके जाने के बाद लॉबी में अंधेरा हो जाता है तो हम काउच के अंदर से हाथ को बाहर निकलते हुए देखते हैं और फिर हम देखते हैं उसके अंदर से एक आदमी बाहर निकलता है। फिर सुबह हो जाती है और वे लड़की अपने रूम से निकलती है। किचन में जाकर अपना ब्रेकफास्ट बनाती है। वो देखती है कि उसका फ़ूड खत्म हो गया है तो वे अपने फ्रिज के ऊपर नोट्स पर लिख देती है और फिर उसके बाद वो फ़ूड के कार्टन को वापस डस्टबिन में फेंक देती है। फिर हम डायरेक्ट रात का सीन देखते हैं जहाँ पर वे लड़की फिर से अपने रूम में सोने चली जाती है। हम फिर से काउच के अंदर से उस आदमी को बाहर निकलते हुए देखते हैं। इस बार वे आदमी उस लड़की के रूम में चुपके से जाकर उसे देखता है। फिर हम देखते हैं सुबह हो जाती है और अब वे लड़की तैयार होकर अपने ऑफ़िस के लिए जाने लगती है और दरवाज़ा बाहर से लॉक कर देती है। अब लॉक की आवाज़ सुनने के बाद उस आदमी को पता चल जाता है कि वे लड़की बाहर जा चुकी है तो वो काउच के अंदर से बाहर निकल जाता है और अपना घर समझकर बड़े आराम से वॉशरूम चला जाता है। वहीं हम देखते हैं कि वे लड़की दोबारा से घर के अंदर आ जाती है क्योंकि वो अपना मोबाइल घर पर ही भूल गई थी। तो वो देखती है कि उसका फ़ोन काउच के ऊपर रखा हुआ है। वो जैसे ही अपना फ़ोन उठाने वाली होती है तो वो देखती है कि वहाँ एक चिप्स का पैकेट है जो आधा बाहर होता है। तो लड़की चिप्स के पैकेट को बाहर निकालती है, फिर वो काउच को उठाकर देखती है तो उसके अंदर तकिया और रहने का सारा साधन होता है, जिसे देखकर वे थोड़ा घबरा जाती है। तभी उसे वॉशरूम से फ्लश की आवाज़ आती है। वो लड़की वॉशरूम की तरफ़ देखती है। वो आदमी फ्रेश होकर बाहर आता है और उसकी नज़र उस लड़की पर पड़ती है। लड़की उसे देखकर बहुत घबरा जाती है और वो फ़ौरन वहाँ से भागकर अपने दरवाजे की तरफ़ जाने लगती है, लेकिन तभी वे लड़का उसे पकड़ लेता है और फिर दरवाज़ा बंद हो जाता है और वे लड़की चिल्लाती है और यहीं पर ही movie का एंड हो जाता है। फ्रेंड्स, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं अब लेकर आ रही हूँ डेली शॉर्ट movies.